नमस्कार friends, welcome to this video. इस Video में हम बात करेंगे Wireshark के बारे में। सो, एक Wireshark एक ऐसा टूल है जो आपको आपके नेटवर्क में क्या हो रहा है उसकी पूरी जानकारी देता है। Wireshark एक network analyzer है। कुछ लोग इसे packet analyzer भी कहते हैं, बट पैकेट जो वर्ड है, जो पैकेट जो शब्द है, वो एक तरीके से मिसनोमर है। मिसनोमर मतलब उसका अर्थ कई प्रकार से हो सकता है। पैकेट का मतलब हमेशा होता है लेयर थ्री पे जो एंटिटी होती है उसे पैकेट कहते हैं। जैसे लेयर थ्री पे हमारा होता है पीडीयू, पैकेट डेटा यूनिट, उसे हम लोग पैकेट कहते हैं। बट हर लेयर पे किसी भी एंटिटी को हम लोग जनरली पैकेट भी कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए लेयर टू पे आपका जो फ्रेम्स होता है उसको अगर आप जनरल टर्म में कहें तो वो लेयर टू का जो पैकेट है उसे हम लोग फ्रेम कहते हैं। लेयर फोर के पैकेट को हम लोग सेगमेंट कहते हैं। तो पैकेट यहाँ पे एक जनरल टर्म है और इसलिए इसे Wireshark को एक packet analyzer भी कहते हैं या फिर network analyzer. तो आज हम बात करेंगे Wireshark network analyzer की। आज हम देखेंगे कि कैसे आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे इसमें फ़िल्टर्स लगा सकते हैं और कैसे इसमें से आप अपने डेटा को एनालाइज कर सकते हैं। मैं Wireshark यूज़ कर रहा हूँ उबंटू पे, लिनक्स पे। आप इसे विंडोज़ के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसे डाउनलोड के लिए आपको जाना पड़ेगा wireshark dot org पे। तो हम लोग सर्च करेंगे wireshark dot O R G और जैसे ही हम लोग wireshark dot org पर जाएंगे तो वहाँ पे आपको डाउनलोड बटन मिलेगा। तो डाउनलोड बटन के अंदर आप देखेंगे आपके पास अलग अलग रिलीजेस हैं। यहाँ पे Windows installer, source code, thirty two bit, sixty four bit. तो आपके आप अपने सिस्टम के हिसाब से एक software जो भी सूटेबल है वो डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपके पास कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी। तो ये आपकी है Wireshark स्क्रीन। इस स्क्रीन पे अगर आप देखेंगे तो ये आपका मेन्यू बार है। यहाँ पे आपके पास फ़िल्टर ऑप्शन है, यहाँ पे आप फ़िल्टर डाल सकते हैं। ये एक्सेल में किसी फार्मूला बार की तरह है। और ये आपका इंटरफेसेस है जिन्हें आप कैप्चर कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देखेंगे मेरे वाईफाई पे थोड़ा ट्रैफिक दिख रहा है यहाँ पे, और लूप बैक पे कुछ ट्रैफिक है और ब्लूटूथ मॉनिटर में कुछ ट्रैफिक है। तो डिपेंडिंग आपके क्या इंटरफेसेस हैं उस पर आपको थोड़ा बहुत ट्रैफिक दिखेगा ग्राफ के रूप में। यहाँ पे आपके पास डॉक्यूमेंटेशन के लिए जगह है और यहाँ पे आपके पास करंट स्टेट Wireshark का क्या है, या तो वो पैकेट कैप्चर कर रहा है या फिर अभी रेडी टू लोड है, कितने नंबर ऑफ पैकेट्स हैं वो आपको यहाँ पे दिखेगा और कौन सी प्रोफाइल आप यूज़ कर रहे हैं। तो Wireshark में आप अलग अलग प्रोफाइल बना सकते हैं, उसे अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। तो <clears throat> हम देखते हैं, मैं अपने वाईफाई नेटवर्क को डबल क्लिक करता हूँ, इससे मेरा कैप्चर स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको कुछ पैकेट्स आने शुरू हो गए हैं। अब यहाँ पे मेरे पास 53, 55 पैकेट्स यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है। अभी मैंने कुछ ट्रैफिक जनरेट नहीं किया है। मैं एक कुछ ट्रैफिक जनरेट करता हूँ तो मैं करूँगा पिंग गूगल डॉट कॉम और जैसे ही मैं पिंग करूँगा मेरे पास I C M P echo request और इको रिप्लाई ट्रैफिक आएगा। तो ये हमारे पास ट्रैफिक आ रहा है, आप देखेंगे 142। मैं ज़रा फायरफॉक्स ओपन करके आपको इसमें दिखाता हूँ। Wireshark की जगह हम लोग जाते हैं किसी भी पेज पे, जैसे कि first page on the internet, और हम लोग इस पेज पे जाते हैं ब्राउज द फर्स्ट वेबसाइट। तो अब यहाँ पे देखेंगे आप कि हमारे पास एच टी टी पी ट्रैफिक है। तो अभी हमारे पास ट्रैफिक जनरेट हो रहा है। हम लोग इसे सेव कर सकते हैं किसी फाइल में। तो फाइल में जाके अगर आप इसे स्टॉप करें पहले ट्रेस को, तो ये स्टॉप का बटन है, यहाँ पे कैप्चर का बटन है, उसके बाद ये रीस्टार्ट करंट कैप्चर। तो अगर मैं इसे सेव करूँ, सेव, तो ये मेरे को फॉर्मेट दे रहा है पी कैप एन जी। मैं इसे सैम्पल ट्रेस के नाम से सेव कर रहा हूँ। मेरे पास 1208 पैकेट कैप्चर्ड है। तो अभी ये तीन विंडो आपको क्या दिखाती है, एक बार मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो पहला विंडो अपना जो ये तीन आपके जो तीन पेन है, इन्हें विंडो पेन कह लीजिए या फिर विंडो फ्रेम, इसमें से पहला जो आपका है ये है टाइमलाइन, इसे कहते हैं आप टाइमलाइन, यानी कि इसमें आपको एक टाइमलाइन के रूप में पैकेट दिखेगा। इसे आप पैकेट लिस्ट भी कहते हैं। तो या तो आप इसे टाइमलाइन कह सकते हैं या पैकेट लिस्ट। यहाँ पे आपके पास पैकेट डिटेल्स है, पैकेट डिटेल्स, और यहाँ पे आपके पास रॉ पैकेट या फिर हेक्स डंप है। तो अब हम लोग इसे फ़िल्टर कर लेते हैं यहाँ पे एच टी टी पी ट्रैफिक को। तो आप जैसे यहाँ पे एच टी टी पी टाइप करके एंटर करेंगे आपको एच टी टी पी का ट्रैफिक दिख जाएगा। मैं एक किसी एच टी टी पी ट्रैफिक के कन्वर्सेशन को सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब मैं ज़रा इसे आपको दिखाता हूँ यहाँ पे आपको। तो एच टी टी पी के ट्रैफिक में अगर आप इस वाले फ्रेम में, इस वाले पेन में देखेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले दिखेगा, अगर हम लोग ड्रॉ कर दें अपना इन्वर्टेड tcp/IP मॉडल। इन्वर्टेड इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपका लेयर वन और लेयर टू, तो जो हमारा लेयर वन और लेयर टू है वो यहाँ आ गया, ये लेयर थ्री हो गया, ये लेयर फोर और ये लेयर फाइव जो कि आपका एप्लीकेशन लेयर, यहाँ पे आप इसे सिक्स फाइव सिक्स सेवन भी कह सकते हैं। तो ये आपका यहाँ पे आ गया। तो हमारा एप्लीकेशन लेयर हो गया एच टी टी पी जो कि सबसे नीचे है। उसके बाद हमारा लेयर फोर आ गया जो कि है tcp, फिर हमारा लेयर थ्री आ गया जो कि आई पी, और फिर आ गया हमारा लेयर वन और लेयर टू जो कि है वाईफाई।
यहाँ पे आपको दिख जाएगा इथरनेट टू फ्रेम जो भी है interface W L P T S zero, this is WiFi interface. So इस हिसाब से ये आपका inverted T C P I P model है। तो इसमें हम इसे कभी भी एक्सपेंड करके देख सकते हैं, हमें इसका डिटेल्स दिख जाएगा। तो ये हमारा सारा डिटेल दिखाएगा पैकेट का। अगर आप किसी कन्वर्सेशन को डबल क्लिक भी करते हैं तो भी आपको ये डिटेल्स दिख जाएगा। अब इसमें हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं किसी भी चीज़ का analysis करने में। मैं सबसे पहले अपना फ़िल्टर यहाँ पे हटा रहा हूँ। आपको मैं बताता हूँ कैसे आप फ़िल्टर चेक कर सकते हैं। एनालाइज के अंदर जाएंगे तो आपको डिस्प्ले फ़िल्टर दिखेगा। तो ये सारे फ़िल्टर आप एग्जाम्पल हैं फ़िल्टर्स के, जिन एग्जाम्पल्स को आप यूज़ कर सकते हैं। इस एग्जाम्पल के लिए मैं आईपी एड्रेस डालता हूँ, I P dot A D D R is equal to is equal to one nine two dot one six eight dot one dot one और इसे एंटर मारता हूँ तो मेरे को ये सारा कन्वर्सेशन दिख जाएगा जहाँ पे आईपी एड्रेस की फील्ड में सोर्स या डेस्टिनेशन में हमारे पास ये वैल्यू अवेलेबल है। अब मैं इसको एक दूसरे फिल्टर के साथ कंबाइन करता हूँ कि मेरे को डेस्टिनेशन चाहिए वन डॉट वन टू, तो मैं इसे अप्लाई एज अ फिल्टर करता हूँ and selected. So IP address ये और जहाँ पे आईपी डेस्टिनेशन है वन डॉट वन टू, तो ये मिल जाएगा। अब मेरे को केवल डीएनएस का यहाँ पे हैंड एंड डीएनएस करके, तो ये मेरे को केवल डीएनएस के पैकेट दिखाएगा। तो इस तरीके से आप फिल्टर करके packet analysis कर सकते हैं। बहुत सारे प्रोटोकॉल हैं जिसमें आपको अपने रिक्वायर्ड analysis के लिए कुछ प्रोटोकॉल चाहिए तो आप यहाँ पे फ़िल्टर कर सकते हैं। जैसे कि अगर एच टी टी पी चाहिए तो वहाँ आप केवल H T T P filter bar में सर्च मारिए, एच टी टी पी के प्रोटोकॉल के सारे पैकेट्स मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ पे इस कॉलम में कुछ अपडेट करना है तो आप यहाँ पे जाके कॉलम प्रेफरेंसेस में जाके कोई भी कॉलम को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं डालता हूँ यहाँ पे tcp पोर्ट या फिर सोर्स tcp पोर्ट, तो इससे मेरे को पता रहेगा एस मतलब सोर्स, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा सोर्स पोर्ट और यहाँ पे मेरे को सोर्स पोर्ट दिख जाएगा। ऐसे ही अगर मेरे को कॉलम प्रेफरेंसेस में मैं कोई भी इसमें, तो इस तरीके से आपका, आपको इन्फॉर्मेशन आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। एक और कॉलम में हम लोग ऐड करते हैं कोई भी sample column destination port, so D T C P port, okay, तो यहाँ पे सोर्स और डेस्टिनेशन पोर्ट आपको दिख जाएगा। तो इससे आपको पता लग जाएगा कि कौन सा आपका सोर्स पोर्ट है, कौन सा आपका डेस्टिनेशन पोर्ट है। तो यहाँ पे eight five eight six four two, so इस तरीके से आपको सोर्स और डेस्टिनेशन पोर्ट भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं। आप किसी फिल्टर को सेव भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे प्लस बटन करके उस फिल्टर को सेव कर सकता हूँ एच टी टी पी। तो ये मेरा जब भी मैं इसे इस बटन को क्लिक करूँगा वो वाला फिल्टर अप्लाई हो जाएगा।
क्रॉस करने से आपका फिल्टर हट जाएगा। एक ऑप्शन है एनालाइज के अंदर फॉलो tcp स्ट्रीम। तो ये tcp स्ट्रीम जब भी आप फॉलो करोगे आपको उसके अंदर जो डेटा है वो आपको मिल जाएगा कि क्या एक्चुअल में डेटा है। तो किसी भी tcp स्ट्रीम में अगर वो TLS से एनक्रिप्टेड नहीं है, that is transport layer security, तो आप उसका डेटा देख सकते हो। सो कभी भी आप किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं, अगर वहाँ पे HTTP है तो आपको ये नॉट सिक्योर वाला, कनेक्शन इज़ नॉट सिक्योर वाला साइन दिखेगा। अगर वो HTTPS है, जैसे यहाँ पे अगर आपका HTTPS है तो यहाँ पे कनेक्शन इज़ सिक्योर दिख के लिखेगा, क्योंकि HTTP में आपका जो कम्युनिकेशन है वो कोई भी स्निफ कर सकता है, कोई भी चेक कर सकता है। तो इसलिए HTTP में आप tcp स्ट्रीम से पैकेट को कंबाइन करके सारा कन्वर्सेशन देख सकते हो कि क्या उसमें हो रहा है। दूसरा ऑप्शन आपके analysis में आप अगर आप चाहें तो सारे आईपी को आप एक बार देख सकते हैं IPv4 स्टैटिस्टिक्स में, ऑल एड्रेसेस में। तो यहाँ पे जैसे आप देखेंगे कि मेरा जो आईपी है 1.12 है, इसके पैकेट्स हैं 1196 में से 1173 और बाकी सारे ये पैकेट्स कैप्चर हुए हैं जो different you can say IP address को बिलोंग करते हैं। सॉरी स्टैटिस्टिक्स के अंदर ऑप्शन है IPv4 के अंदर destination and source and destination addresses, जिससे आपको पता चलेगा कौन से आईपी के बीच में मतलब सबसे ज़्यादा कम्युनिकेशन है। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप कन्वर्सेशन को भी चेक कर सकते हैं। स्टैटिस्टिक्स के अंदर आपको एक और ऑप्शन मिलता है प्रोटोकॉल हायरार्की का। इस प्रोटोकॉल हायरार्की में आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से प्रोटोकॉल कैप्चर्ड हुए हैं और उनका क्या परसेंटेज है, कितने पैकेट्स हैं, क्या बाइट्स हैं और क्या उसका थ्रूपुट था जब वो कैप्चर हुआ है। तो आप देखोगे कि मेरे पास यूडीपी के अंदर, लेयर 4 यूडीपी के अंदर मेरे पास ये एप्लीकेशन है एनटीपी, डीएनएस और एडविन। tcp के अंदर मेरे पास TLS है, जहाँ पे मैंने HTTPS वाले वेबसाइट्स को जो ब्राउज़ किया होगा तो मेरे पास TLS प्रोटोकॉल आया होगा और उसके अंदर HTTP आया है। लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो केवल HTTP वाले होंगे। तो अगर आप देखें तो 52% जो पैकेट है वो TLS वाले हैं और केवल HTTP वाले मेरे पास 12 पैकेट है। ये ऑनलाइन सर्टिफिकेट स्टेटस प्रोटोकॉल, ये भी HTTP का पार्ट है जो सर्टिफिकेट शेयरिंग में। फिर IGMP और ICMP, जब हमने पिंग यूज़ किया था तो ICMP प्रोटोकॉल, और एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल जो आपका क्या कहते हैं IP एड्रेस को एक मैक एड्रेस में मैप करने के लिए यूज़ होता है। तो ये बहुत सारे प्रोटोकॉल हैं, अलग-अलग प्रोटोकॉल का कुछ आ, अलग काम है। उसके लिए आपको नेटवर्किंग बैकग्राउंड से अगर आप हैं तो आपको काफ़ी आइडिया हो जाएगा कौन सा प्रोटोकॉल किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। बट जब भी आप प्रोटोकॉल analysis कर रहे हैं, आप Wireshark में बहुत ही पिन पॉइंट तरीके से अपनी इन्फॉर्मेशन को ढूंढ सकते हैं। तो इसमें हम लोग जैसे tcp स्ट्रीम है, HTTP स्ट्रीम है, इसे फॉलो करके उसका डिटेल्स भी निकाल सकते हैं। और उसके साथ साथ पैकेट लेंथ भी चेक कर सकते हैं कि पैकेट का लेंथ क्या था। तो ये ऑप्शन है स्टैटिस्टिक्स वगैरह के अंदर, आप जो चेक कर सकते हैं। प्रेफरेंसेस मैं आपको बता देता हूँ। नेम रेजोल्यूशन के अंदर आप चाहें तो डीएनएस सर्वर को ऐड करके अपने प्रोटोकॉल्स को, अपने आईपी एड्रेस को डीएनएस में अपडेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर रिजॉल्व network आईपी एड्रेस को क्लिक करता हूँ। प्रेफरेंसेस के अंदर नेम रेजोल्यूशन के अंदर रिजॉल्व network आईपी एड्रेस। तो जैसे मैं क्लिक करूँगा ये क्या करेगा, wireshark सारे आईपी एड्रेस को रिजॉल्व करने की कोशिश करेगा कि क्या उसका डीएनएस डोमेन नेम सर्वर से क्या वैल्यू आ रहा है। तो अगर अब आप देखें तो मैं ज़रा डेस्टिनेशन से एक बार सॉर्ट मार लेता हूँ, तो जो भी मेरे रिजॉल्व आईपी एड्रेस होंगे वो यहाँ डिस्प्ले हो जाएंगे। जैसे कि ये आपका हो गया G static A D S S one Google dot com, ठीक है। उसके बाद आपका ये मेरा लैपटॉप का है YouTube U I dot L Google dot com. तो ये सारे हमारे जो अभी आ, हमने कैप्चर किया है उसमें ये डोमेन है। तो इस तरीके से आप analysis को अपने और स्ट्रेंथन कर सकते हैं। टेलीफोनी वाला जो टैब है वो जब भी आप L T I, mobile network, VoIP calls, इन सब जी एस एम पे अगर आप काम कर रहे हैं उसके लिए यूज़ होगा। सिप स्टैटिस्टिक्स से आपको सिप कन्वर्सेशन की स्टैटिस्टिक्स पता चल जाएगी। और वायरलेस में आपके पास डब्ल्यू लैन ट्रैफिक है और ब्लूटूथ ट्रैफिक है। तो एक ऑप्शन है आपका, अगर आपको वाईफाई का ट्रैफिक को डिकोड करना है, प्रोटोकॉल्स के अंदर आप जाइए आई ट्रिपल ई के अंदर, I triple E eight zero two point one one, उसके अंदर आप यहाँ पे एनेबल डिक्रिप्शन पे क्लिक कीजिए और एडिट कीजिए डिक्रिप्शन की इसको। यहाँ पे आपको अपने वाईफाई का पासवर्ड डालना है, जैसे कि मेरा W P P W D है और मैं यहाँ पे अपना वाईफाई का पासवर्ड डालूंगा, सैम्पल पासवर्ड, और डालूंगा उसकी की, यानी कि S S I D. S S I D और सैम्पल पासवर्ड जब आप इसे इनपुट करेंगे तो आपका वाईफाई नेटवर्क को ये डिकोड करेगा और आपको उसके कॉरस्पॉन्डिंग पैकेट्स भी दिखाएगा। तो ये बहुत अच्छा तरीका है कि अगर आपको वाईफाई का कन्वर्सेशन भी देखना है तो आप इस तरीके से अपने की डाल के, वाईफाई की की डाल के उसे डिकोड कर सकते हैं। तो ये बहुत छोटा सा ओवरव्यू था Wireshark का। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको इसमें क्या और वीडियोस देखने हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स के हिसाब से और वीडियोस को अपलोड करने का। Thank you इस Video को देखने के लिए और please subscribe to my channel. Have a good day, good bye.